हेलो टू ऑल तो आइए शुरू करते हैं अपना second lecture of solar cells जो फर्स्ट यूनिट का ही टॉपिक है और second last lecture of the unit okay तो मैंने यहाँ पर नोट फिर से लिख दिया है, जो Solar Cell के बारे में कंसेप्ट क्लियर करने जा रहे हैं तो ऐसा यहाँ कुछ नहीं उनको मिलेगा, ये केवल Final Year के स्टूडेंट्स के लिए बनाया जा रहा है लेक्चर। सो यहाँ पर टाइप्स ऑफ Solar Cell और मटेरियल यूज्ड हम पढ़ने वाले हैं। बहुत छोटा सा मेरा ये लेक्चर है। शुरुआत में मैं आपको बता दूं, बहुत सारे अलग-अलग मटेरियल्स पे रिसर्च हुई कि अलग-अलग मटेरियल, सिलिकॉन भी है, जर्मेनियम भी है, उसमें कौन-कौन सी इम्प्योरिटी मिलाए, क्या करें। तो ये सारी रिसर्च ही डिपेंड करती है कि हम कौन सा ऐसा मटेरियल लें जिस पर हमारी तीन चीज़ें, जैसे कि एफिशिएंसी, जैसे कि कॉस्ट, ओके, और जैसे कि हमारा बैंड गैप, मतलब जो हमारा फोटोन है एग्जैक्टली उसके लिए बैंड गैप की जो वैल्यू है वो कितने इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाती है। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते अलग-अलग मटेरियल्स इस्तेमाल करे गए, उसके अंदर अलग-अलग इम्प्योरिटीज़ पी टाइप और एन टाइप में इस्तेमाल की गई, जैसे फास्फोरस, बोरॉन, सिलिकॉन के अंदर नॉर्मली इस्तेमाल करते हैं as a donor and acceptant in silicons to make P N junctions और Solar Cell. जो हमारे Solar Cell होते हैं वो अलग-अलग टाइप्स के होते हैं। तो यहाँ पर हम लेक्चर में पढ़ने वाले हैं अलग-अलग टाइप, जैसे सिंगल क्रिस्टल सिलिकॉन हमारा होता है एक टाइप, तो उसमें ऑब्वियसली सिलिकॉन ही यूज होता होगा। पॉलीक्रिस्टलाइन एंड अमॉर्फस, तो यहाँ पर पॉलीक्रिस्टलाइन क्या है कि एक अलग टाइप है और अमॉर्फस मेरा अलग टाइप है, बट यहाँ पर क्या है कि दोनों सिलिकॉन है इसलिए यहाँ पर एक साथ लिया गया है। Cadmium sulphide and cadmium telluride, ये भी अमॉर्फस टाइप का ही मेरा सेमीकंडक्टर बनता है, तो इसको मैंने अपनी स्लाइड्स में अमॉर्फस में ही रखा है। और साथ में कुछ कॉपर इंडीनियम डाइसेलेनाइड भी यूज होता है सो that हम एफिशिएंसी को इंक्रीज कर लें। तो आइए पढ़ते हैं टाइप्स और साथ-साथ उसमें होने वाला मटेरियल यूज्ड। तो यहाँ पर तीन टाइप के हमारे solar cells, monocrystalline, polycrystalline and amorphous. तो डिपेंड करता है कि भाई ये जो प्रोडक्शन का, मैन्युफैक्चर का प्रोसेस क्या है वो उसकी कॉस्ट पे डिपेंड करता है, और वही जो मेथड है मेरा वही एफिशिएंसी भी बताता है। ठीक, उसमें मटेरियल कौन सा यूज कर रहे हैं वो मेरा क्या बताता है, बैंड गैप बताता है। तो यही सारी बातें हैं जो अलग-अलग मटेरियल को यूज करने के लिए, अलग-अलग टाइप्स को यूज करने पे हमें डिपेंडेंट बनाती है। तो सबसे पहला single crystal silicon, single crystal silicon, ये सिंगल क्रिस्टलाइन ग्रोथ जो है वो मैं आपको बता दूं वीएलएसआई टेक्नोलॉजी का पार्ट है। वीएलएसआई टेक्नोलॉजी के मेरे लेक्चर्स होंगे, आप चाहे तो वहां पढ़ सकते हैं। तो ये वीएलएसआई टेक्नोलॉजी जिसको थोड़ा सा डीप अंडरस्टैंड करना हो तो।
मैं आपको एक चीज बता दूं, आप सिंगल क्रिस्टल ग्रोथ के लिए एक प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस के अंदर हम नॉर्मल जो हमें जिस फॉर्म के अंदर हमें सिलिकॉन मिलता है उसके अंदर इंप्योरिटीज होती है, उसको पहले हम मेटलर्जिकल ग्रेड सिलिकॉन के अंदर कन्वर्ट करते हैं, उसको पहले एमजीएस फॉर्म में लेकर आते हैं जिसमें जिसकी प्योरिटी अराउंड 95% हो जाती है। ओके, इस नाइन एमजीएस के बाद हम इसको ईजीएस इलेक्ट्रॉनिक ग्रेड सिलिकॉन के अंदर कन्वर्ट करते हैं। इसको सेमीकंडक्टर ग्रेड सिलिकॉन के नाम से यहाँ पर लिखा गया है। ईजीएस में कन्वर्ट करते हैं जिसकी 99.9% के आसपास इसकी जो है प्योरिटी निकल कर आती है। तो ये दो अलग-अलग प्रोसेस है जिसके अंदर मेरा सिंगल क्रिस्टल डेवलप होता है। तो सिंगल क्रिस्टल डेवलप होने के बाद उसको इस्तेमाल करें। अब इतने बड़े मेथड के बाद हम केवल सिंगल क्रिस्टल को ग्रो कर पा रहे हैं और उसको एक Solar Cell बना रहे हैं, तो उसकी ऑब्वियसली क्या होगी, कॉस्ट काफी बढ़ जाएगी। ये बहुत एक्सपेंसिव रहता है, हालांकि एफिशिएंसी इसकी बहुत बेहतर रहती है। इसकी कॉस्ट 100 गुना ज्यादा हो जाती है नॉर्मल हमारे पॉलीक्रिस्टलाइन से अगर बात करें। पॉलीक्रिस्टलाइन एग्जैक्टली ग्रोथ का प्रोसीजर तो वैसे ही होता है, ग्रोथ का प्रोसीजर बिल्कुल एमजीएस से फिर ईजीएस बनाया जाता है, बट पॉलीक्रिस्टलाइन मींस यहां पर क्या है कि एक सिंगल क्रिस्टल नहीं है, एक पूरा इंगॉट क्रिएट किया जाता है। मैं आपको ये वीएलएसआई टेक्नोलॉजी में मेरे लेक्चर्स में आपको मिल जाएगा। तो ये इसके बाद इसके वेफर्स कट किए जाते हैं और उस पर्टिकुलर वेफर के ऊपर हम अपने स्ट्रक्चर को बनाते हैं। तो पॉलीक्रिस्टलाइन ये कहलाता है। तो पॉलीक्रिस्टलाइन के बारे में अगर बात करें तो ये कॉस्ट इफेक्टिव तो हो जाता है, मगर इसकी एफिशिएंसी क्या हो जाती है, थोड़ी सी लो हो जाती है। इसका प्रोसेस के कुछ स्टेप्स आप यहां से भी लिख सकते हैं, चाहे तो मेरे वीएलएसआई टेक्नोलॉजी के फर्स्ट टू लेक्चर्स के अंदर ये चीजें आप पढ़ सकते हैं। और अगर आपने थर्ड ईयर में ये सब्जेक्ट पढ़ा होगा या लास्ट सेम में ये सब्जेक्ट पढ़ा होगा तो आपको अच्छे से आता होगा। अब अमॉर्फस टाइप की बात करें, नॉर्मल अमॉर्फस सिलिकॉन के अंदर यहाँ पर ग्रोथ, ग्रोथ नहीं करते, सिलिकॉन ग्रोथ क्रिस्टल की ग्रोथ नहीं करते। यहाँ पर जो हमारा सिलिकॉन की फिल्म है उसके ऊपर सीवीडी, मैं आपको बता दूं सीवीडी रिएक्टर एक डिवाइस होता है जिसके थ्रू केमिकल वेपर डिपोजिशन करते हैं इंप्योरिटीज मिलाने के लिए पी टाइप और एन टाइप की। तो ये मेथड से हम अपने पीएन जंक्शंस को बनाते हैं, वेफर्स लेते हैं, हमारी जो सिलिकॉन की पॉलीक्रिस्टलाइन वेफर्स को लिया, उसके बाद हमने सीवीडी रिएक्टर के अंदर पीएन जंक्शन को बनाया और उसके अंदर कुछ इंप्योरिटीज हमारी मिली। तो यहाँ पर क्या है कि गैस जो होती है वो आयोनाइज कर लेती है हमारे हमारा जो वेफर है एग्जैक्टली जिस वेफर के ऊपर हम इस गैस को आयोनाइज करने के लिए लगाते हैं, पीएन जंक्शन हमारा फॉर्म करता है। तो ये प्रोसेस है वीएलएसआई टेक्नोलॉजी का, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैंने आपको यहाँ पर दे दिया। तो एमॉर्फस सिलिकॉन इस तरीके से बनाया जाता है। कुछ अदर मटेरियल जो एमॉर्फस टाइप में इस्तेमाल होते हैं वो होते हैं gallium arsenide, GaAs, cadmium telluride, CdTe और copper indium selenide, CuInSe।
तो अगर हम इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर की केवल बात करें, कैडमियम सल्फाइड, कैडमियम टेल्यूराइड के की बात करें, सबसे पहले बार इसको कमर्शलाइज जापान के अंदर किया गया। इसकी खासियत ये है कि बहुत छोटी छोटे मटेरियल, बहुत छोटी छोटी लेयर से हम काफ़ी एफिशिएंट वे में Solar Cell को बना सकते हैं। बहुत थिन फिल्म ही हमें रिक्वायर्ड होती है। 10 माइक्रोमीटर के आसपास या इससे भी कम हम कैडमियम टेलेराइड और 12 माइक्रोमीटर की सीडीएस कैडमियम सल्फाइड को इस्तेमाल करते हैं। इसका मैक्सिमम आउटपुट 10.5 वाट, 52.13, 0.313 शॉर्ट सर्किट करंट और फिल फैक्टर इसका 0.6 निकल कर आता है। फ्लक्स जो है वो 1000 वेबर पर मीटर स्क्वायर, 8.7% एफिशिएंसी। लैब के अंदर एफिशिएंसी जो हम टेस्ट करें तो उसकी अराउंड 16% के आसपास होती है। इसकी एफिशिएंसी भी अच्छी है, कॉस्ट भी कम हो गई, बट साथ साथ क्या है मटेरियल जो है हमारा वो भी मेरा कम हो गया, जिसकी वजह से कॉस्ट मेरी कम हो गई। Copper indium diselenide, it's very difficult to pronounce but it's okay, you have to remember this spelling. तो कॉपर भी इस्तेमाल किया गया सो that इस पर्टिकुलर जो हमारा फोटॉन्स है वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके। नॉर्मली लैब के अंदर 14.1% की हमारे पास जो इसकी एफिशिएंसी मिली, अगर इसको लैब में हमने टेस्ट के लिए लिया तो 11% के अराउंड एफिशिएंसी मिली। 30 बाई 30 के स्ट्रक्चर के अंदर की एफिशिएंसी जो हमें 11% मिली। अगर हम बात करें और पीछे के तीन कैटेगरी जो हमने पढ़ी अलग-अलग, ये जो है हमारे स्टेबल होते हैं, लेस सेंसिटिव होते हैं because of the presence of metal. आसानी से इनको स्केल किया जाता है, मैन्युफैक्चर किया जाता है, तो इसलिए भी इसकी कॉस्ट पे इफेक्ट पड़ता है। तो ये मेरे चार अलग-अलग टाइप्स थे और उन टाइप्स के अंदर कौन-कौन से मटेरियल मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो ये ऑब्जेक्टिव मेरा क्लियर हुआ इस लेक्चर का। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे सोलर पावर प्लांट्स के बारे में, जो कि लास्ट टॉपिक होगा आपका इस यूनिट का। Thank you all.